सो अभी डेटाबेस के अंदर जो भी ज़रूरत थी उन चेंजेस को करने के बाद अभी बारी है कि JWT ऑथेंटिकेशन को एक्चुअल इंप्लीमेंट करने की पाइथन के अंदर हमारे REST API के एनवायरनमेंट के अंदर। सो, यहाँ पे चूँकि सी, JWT के ऊपर जैसे मैंने कहा था कि मैंने एक सेपरेट वीडियो बना के रखा है, लेकिन फिर भी मैं एक एकदम शॉर्ट में समझाता हूँ क्या पहली स्टेप है। स्टेप नंबर वन कि हम पोस्ट रिक्वेस्ट से लॉगिन एंड पॉइंट को, लॉगिन ऐसा कुछ एंड पॉइंट बनाएंगे हम, जिसे यूज़र नेम और पासवर्ड भेजेंगे, और यूज़र नेम और पासवर्ड भेजने के बाद JWT क्रिएट होगा। अगर वो यूज़र नेम पासवर्ड मैच हो गया डेटाबेस के अंदर, टेबल के अंदर एक पर्टिकुलर यूज़र के साथ, तो उस यूज़र की इंफॉर्मेशन को एनक्रिप्ट करके जो भी JWT है वो बन जाएगा। फिर वो JWT भेजा जाएगा रिस्पॉन्स में ब्राउज़र की तरफ, इन आवर केस पोस्टमैन की तरफ, ब्राउज़र की जगह दूसरा कोई भी एंड डिवाइस हो सकता है। So send the JWT to the browser और एनी अदर एंड डिवाइस। फिर ब्राउज़र के अंदर, एंड डिवाइस के अंदर और इन, इन आवर केस पोस्टमैन के अंदर हम उसे स्टोर कर लेंगे। उसके बाद लॉगिन के बाद हर दूसरी रिक्वेस्ट जो भी भेजी जाएगी प्रोजेक्ट स्पेसिफिक, मान लो कि हम ई कॉमर्स वेबसाइट बना रहे हैं, फिर ई कॉमर्स एप्लीकेशन बना रहे हैं, so suppose slash product slash get all, अभी इस पर्टिकुलर रिक्वेस्ट के साथ ये जो JWT है ना वो भेजा जाएगा वापस, जो कि स्टोर करके रखा है हमने, और हर बार जो रिक्वेस्ट जा रही है वो JWT को कैरी करेगी अपने साथ, JWT को अपने साथ लेके जाएगी, और उसके बाद जो सर्वर साइड है वो चेक करेगी, पहले JWT को डिक्रिप्ट करेगी और डिक्रिप्ट करने के बाद वो चेक करेगी whether, whether the specific role ID mentioned in this particular JWT is allowed to access the resource which is being requested. उसका मतलब इस एक्सेसिबिलिटी टेबल के अंदर जो हम ये सारे रिलेशन मेंटेन करें ना, एंड पॉइंट आईडी ये होगा तो उसको ये ये रोल्स एक्सेस करने की हमें परमिशन देनी है। सो वो चेक करेगा कि इस टोकन के अंदर जो भी रोल आईडी मौजूद है उस रोल को पर्टिकुलर एंड पॉइंट, जो जिस किसी भी एंड पॉइंट के लिए रिक्वेस्ट आ रही है उसे एक्सेस करने की परमिशन है या नहीं। अभी धीरे-धीरे इस लॉजिक को हम बिल्ड कर सकते हैं, लेकिन उसका सिर्फ फर्स्ट पार्ट इस वीडियो में हम कवर करेंगे, जो कि है sending user name and password to the server and getting the JWT, that is JSON web token in the response. So let's get started. अभी उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक PyJWT नाम की एक लाइब्रेरी या फिर एक मॉड्यूल है, सबसे पहले हमें हमारे एनवायरनमेंट के अंदर उसे इंस्टॉल करना पड़ेगा, जिससे कि हम एक जेसन को, एक डिक्शनरी को एनक्रिप्ट करके JWT के फॉर्मेट में ला सकते हैं और वही जो हमारा टोकन बन जाएगा उसे हम रिस्पॉन्स में भेज सकते हैं। सो उस टोकन को बनाने के लिए, एनक्रिप्ट या फिर डिक्रिप्ट करने के लिए ये PyJWT नाम की जो लाइब्रेरी है, जो भी मॉड्यूल है, वो हमें अभी लगने वाला है। So first of all let me activate the virtual environment. Virtual environment has been activated. उसके बाद सबसे पहले मैं क्या करूँगा, pip install, यहाँ पे उन्होंने कमांड हालांकि दे रखी है pip install pyjwt, so we can just copy this also और we can type it manually also. So let me just erase and paste it. Let's press enter. अभी ये PyJWT हमारी हो गई इंस्टॉल, कंट्रोल एल। मैं क्या करूँगा, ये जो एनवायरनमेंट वेरिएबल्स जो हम, हमने सेट करके रखे थे एक बार वो सेट करते वापस, एंड लेट्स, किधर गया फ्लास्क रन, ठीक है, Flask run, the application is being executed. अभी इसके बाद सबसे पहले चलो फिलहाल इस मॉडल को मैं बंद कर देता हूँ। सबसे पहले मुझे कंट्रोलर के अंदर एक एंड पॉइंट बनाना पड़ेगा। उस एंड पॉइंट को हम यहाँ पे बनाते हैं अंत में इस फाइल के। So at the rate app dot root, end point का नाम हम क्या देंगे, स्लैश यूजर स्लैश लॉगिन। अभी इस लॉगिन एंड पॉइंट को हम यूजर नेम और पासवर्ड पोस्ट रिक्वेस्ट से भेजेंगे ताकि यूआरएल के अंदर यूजर नेम और पासवर्ड, खास तौर पे पासवर्ड जैसी क्या हम कह सकते हैं सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन हमें ना भेजनी पड़े। सो यहाँ पे मैं मेथड्स लिखता हूँ, methods is equal to post और उसके बाद def user underscore login underscore controller, जिसके अंदर एक भी पैरामीटर नहीं रहेगा, और उसके अंदर डायरेक्टली बॉडी के अंदर सबसे पहले मैं यहाँ पे एक रिटर्न, रिटर्न करते हैं। उम, फिलहाल मैं यहाँ पे सिर्फ यूजर लॉगिन कंट्रोलर इतना ही रिटर्न करता हूँ, ठीक है। अभी पोस्टमैन में जाके, किधर गया हमारा Postman, let me open Postman quickly. So let me full screen. अभी यहाँ पे एक हमें रिक्वेस्ट, ये देखो यूजर स्लैश लॉगिन रिक्वेस्ट यहाँ पे रेडी है क्योंकि मैं खुद कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहा था। एनीवेज, अभी यूजर स्लैश लॉगिन को अगर मैं यहाँ पे डायरेक्टली रिक्वेस्ट भेजूँ तो मुझे क्या मिलेगा, user login controller as it is मुझे मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हम रिटर्न वही एक स्ट्रिंग कर रहे हैं। अभी इसके बाद मॉडल का काम हमारा चालू होने वाला है, लेकिन उससे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, request dot, if I am not wrong it is request dot form, right, let me just cross check once, या रिक्वेस्ट डॉट फॉर्म ही सिंटैक्स है। क्या होता है नोड जेएस वगैरह के साथ अगर आप काम करते हो तो request dot body I guess ऐसे होता है, जावा में भी बॉडी होता है रिक्वेस्ट बॉडी, सो मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया। सो रिक्वेस्ट डॉट फॉर्म, अभी इस ऑब्जेक्ट को हमें भेजना है मॉडल की तरफ। Let's comment this for now, let's open our model file. So user model, model के अंदर फंक्शन बनाएंगे हम सबसे पहले, थोड़ा स्क्रॉल करता हूँ, def user login user underscore login underscore model, जिसके अंदर दो पैरामीटर्स होंगे, डेफिनेटली डिफॉल्ट सेल्फ पैरामीटर और डेटा पैरामीटर, जिसके अंदर हमें यूजर नेम और पासवर्ड मिलने वाले हैं, कोलन। फिलहाल मैं यहाँ से क्या रिटर्न करूंगा, return S T R of data, इतना ही रिटर्न करता हूँ। चलो, तो हमारा मॉडल तक जा रहा है रिक्वेस्ट या नहीं वो हमें पता चलेगा। कंट्रोलर के अंदर हम क्या करेंगे, इस मॉडल को हम कॉल करेंगे with the object O B J dot user, किधर गया लॉगिन मॉडल, ये देखिए, और लॉगिन मॉडल को हम क्या भेजेंगे, रिक्वेस्ट डॉट फॉर्म को।
क्या होना चाहिए, रिक्वेस्ट डॉट फॉर्म मतलब यूज़र नेम और पासवर्ड जैसे जा रहा है वैसे ही हमें रिस्पॉन्स में स्ट्रिंगिफाइड होके मिलने चाहिए। Let's test it. So let's click on send button. As you can see immutable multi dict उस फॉर्म में मुझे ईमेल और पासवर्ड मिल रहा है। जो मैंने सेंड कहाँ से किया है, बॉडी से किया है। जैसे मैंने कहा था कि मैं खुद कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहा था, तो ये मैंने पहले से ही सेट करके रखा है और आपको ये पता भी है कि पोस्ट सेलेक्ट करने के बाद बॉडी के अंदर फॉर्म डेटा से हम की वैल्यूज़ भेज सकते हैं। अभी यहाँ पे हमें करना क्या है, सबसे पहले डेटाबेस के अंदर जाके हमें ये चेक करना पड़ेगा कि इस पर्टिकुलर यूज़र नेम और इस पर्टिकुलर पासवर्ड, ये दोनों चीज़ें एग्जैक्ट मैच होने वाला यूज़र का डेटा पहले हमें क्या करना पड़ेगा, फेच करना पड़ेगा। अभी यहाँ पे इसके लिए लॉगिन मॉडल के अंदर मैं सबसे पहले लिखूंगा self dot cursor dot execute, जो हमारा एग्जीक्यूट फंक्शन है, जो हमें एक क्वेरी स्ट्रिंग को एग्जीक्यूट करने में हेल्प करता है। सो सिलेक्ट, अभी सिलेक्ट अगर मैंने स्टार कर दिया तो क्या होगा, डेटाबेस के अंदर हमारे पास यूज़र टेबल के अंदर कौन से कौन से कॉलम्स है, सो उसके अंदर ईमेल, फ़ोन सब कुछ ठीक है, लेकिन पासवर्ड भी है। सो हम क्या करने वाले हैं अल्टीमेटली, पासवर्ड को JWT के अंदर हम एनक्रिप्ट करने वाले हैं। और अगर आपने JWT के ऊपर मैंने बनाया हुआ एक पुराना वीडियो इसी चैनल के ऊपर डिटेल में देखा होगा तो आपको ये पता होगा कि anyone can decrypt JWT। JWT की जो सिक्योरिटी है वो उसको डिक्रिप्ट कर ना सके इसके ऊपर डिपेंड नहीं है, क्योंकि उसे कोई भी डिक्रिप्ट कर सकता है। मेजर उसकी सिक्योरिटी इसके ऊपर डिपेंडेंट है कि उसे कोई भी एनक्रिप्ट या फिर नया JWT जनरेट नहीं कर सकता, क्योंकि हर एक टोकन की एक एक्सपायरी डेट टाइम होती है, वो एक्सपायर होने के बाद कोई भी नया बंदा नया JWT जनरेट नहीं कर सकता अगर उसे उसकी एनक्रिप्शन की पता ना हो तो। सो ये एकदम क्या हम कह सकते हैं बैड आइडिया रहेगा कि पासवर्ड को भी JWT के अंदर एनक्रिप्ट करवाना, क्योंकि ब्राउज़र के अंदर डेवलपर टूल में जाके कोई भी मतलब सेव्ड JWT को डिक्रिप्ट करके पासवर्ड चेक कर सकता है किसी भी दूसरे के कंप्यूटर के ऊपर अगर मैं फिजिकली जाके बैठा तो। So let's not fetch the password, ठीक है। सो मैं यहाँ पे स्पेसिफिक फील्ड्स मेंशन करता हूँ। सिलेक्ट सपोज, uh, आईडी, क्या क्या फील्ड्स है हमारे पास, ID, name, email, phone, role, role, अच्छा हमने पहले रोल बनाया था ना, सो एक काम करते हैं हम, अभी हमने क्या किया यहाँ पे रोल आईडी लिया है और यहाँ पे रोल का कॉलम भी है हमारे पास। So let's do one thing, first of all let's delete the role column. So यहाँ पे मैं रोल कॉलम को डिलीट करता हूँ, फिलहाल इसकी कोई आवश्यकता है नहीं मेरे, मुझे। So delete selected, apply and apply, ठीक है। सो रोल, क्योंकि हमने रोल आईडी हम मेंटेन कर रहे हैं ना, पहले हमने वो क्यों लिया था, क्योंकि हम ऐसे मतलब एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो हमने वो रोल का भी कॉलम लिया था जिसके अंदर हमने रोल का नाम डाला था। अभी रोल का नाम नहीं ले रहे हम, अभी let me just refresh this table again, role ID ले रहे हैं हम। अच्छा वो हमें, आ, हमें अभी पता चला। Anyways, so ID, name, email, phone, A V A T R avatar और रोल आईडी, ये सारी चीज़ें हमें चाहिए except password. So select ID, name, email, phone, उसके बाद, अ, अवतार and role ID, ठीक है। फ्रॉम कहाँ से, यूजर्स के टेबल से। अभी यहाँ पे एक वेयर कंडीशन भी आएगी, वेयर, अभी देखो यूजर नेम, यूजर नेम नहीं है हमारे पास, क्या है, ईमेल आईडी है। सो मैं यहाँ पे लिखूंगा email is equal to single quote के अंदर डेटा वेरिएबल के अंदर का ईमेल की वैल्यू हम बाइंड कर देंगे, and there will be and operator, उसके बाद पासवर्ड, क्योंकि पासवर्ड के फील्ड का नाम पासवर्ड ही है डेटाबेस के अंदर भी। So password is equal to single quotes के अंदर डेटा वेरिएबल के अंदर जो भी हमें डिक्शनरी मिल रही है उसमें से पासवर्ड की वैल्यू बाजू में लेके पासवर्ड के साथ बाइंड कर देंगे। लेकिन उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस स्ट्रिंग को एफ स्ट्रिंग, यहाँ पे पहले एफ लगाना पड़ेगा, उसके बाद मैं यहाँ पे लिख पाऊंगा email is equal to single quotes के अंदर करली ब्रैकेट के अंदर डेटा स्क्वायर ब्रैकेट ईमेल, क्योंकि वही की है हमारे की वैल्यू पेयर के अंदर जो हम पोस्टमैन से भेज रहे हैं। उसके बाद similarly password is equal to single quotes के अंदर करली ब्रैकेट्स के अंदर डेटा स्क्वायर ब्रैकेट पासवर्ड। अभी सबसे पहले हम इसे चेक करते हैं कि हमें कुछ डेटा मिल भी रहा है या नहीं। So result is equal to self dot cursor dot, if I am not wrong then it is fetch all, right, fetch all function. एक बार चेक करते हैं ताकि कोई मिस्टेक ना हो। सो एक सिंपल सा get, uh, fetch all, self dot cursor dot fetch all, और इस रिजल्ट को मैं स्ट्रिंगिफाई करके सो मैं रिस्पॉन्स में इस रिजल्ट को भेजता हूँ। क्या मिलना चाहिए मुझे, sagarmahajan इस यूज़र का सारा डेटा मिलना चाहिए except the password. Let's test this. So मैंने यूज़र नेम और पासवर्ड भेजा, if I click on send button तो मुझे उस पर्टिकुलर यूज़र का डेटा यहाँ पे मिल रहा है। अभी हमें करना क्या है इस date, okay by the way यहाँ पे मुझे ये जो स्ट्रक्चर मिल रहा है ना, ये क्या है, इसकी पेरेंट ब्रैकेट जो है वो स्क्वायर ब्रैकेट्स है और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर करली ब्रैकेट्स है, मतलब it is a array of JSON documents, या फिर अगर मैं python की भाषा में कहूँ तो it is a list of dictionaries. So मुझे पूरी लिस्ट नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ ये फर्स्ट डिक्शनरी चाहिए क्योंकि वही है हमारे यूजर का डेटा। सो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, if result is a list और उसके पहले इंडेक्स पे, पहला इंडेक्स क्या होता है जीरो, सो मैं रिजल्ट ऑफ जीरो ऐसे लिख सकता हूँ। सेव सेंड, मिल गया मुझे एक यूजर का डेटा। अभी मैं इस रिजल्ट ऑफ जीरो को सेव करूंगा, यूजर डेटा एक वेरिएबल बनाता हूँ और उसके अंदर रिजल्ट ऑफ जीरो को मैं सेव करता हूँ। इसके आगे, आगे का पार्ट क्या है, हमें एक JWT बनाना है और उस JWT को बनाते वक्त ये जो डेटा है ना, यूजर डेटा, ये एक्चुअल हमारा JWT के अंदर का पेलोड होगा जो एनक्रिप्ट होगा। लेकिन पेलोड के साथ साथ हमें एक एक्सपायरेशन टाइम भी चाहिए कि वो जो टोकन हम बना रहे हैं वो कब जाके एक्सपायर होगा। सो एक्सपायरेशन टाइम हमें कैलकुलेट करने के लिए python के अंदर एक मॉड्यूल को हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा जिस मॉड्यूल का नाम है date time. So I write from date time import date time. अभी date time is a built in module, तो उसे इंपोर्ट करने के लिए आपको P I P install date time करने की आवश्यकता नहीं है, ज़रूरत नहीं है। So from date time import date time. अभी ये जो डेट टाइम रहेगा ना, इसका एक मज़ा है। इसमें एक छोटा सा एडिशनल पॉइंट मैं आपको ये बताऊं कि ये जो सी आपको अगर मैं डेट टाइम कहूँ तो आपके दिमाग में क्या आता है, Y Y Y Y M sorry Y Y Y Y hyphen D D hyphen M M या फिर D D slash M M slash Y Y Y Y, ऐसे फॉर्मेट में आपके नज़र के सामने डेट आ जाती है, आप विजुअलाइज करते हो। अगर मैं कहूँ टाइम, तो टाइम किस फॉर्मेट में आता है, आवर्स कोलन मिनट्स कोलन सेकंड्स, इस फॉर्मेट में टाइम आता है। लेकिन ये जो डेट टाइम का कॉम्बिनेशन रहेगा, सपोज अभी अगर अभी कितने बजे, दोपहर के एक बज के वन फोर्टी वन इतना टाइम अभी हुआ है, जो JWT अभी जनरेट होगा वो पंद्रह मिनट बाद पंद्रह मिनट बाद एक्सपायर होना चाहिए। अगर ऐसी मेरी रिक्वायरमेंट है तो वो जो टाइम है ना, वो मुझे ईपॉक टाइम फॉर्मेट में स्पेसिफाई करना पड़ेगा। ईपॉक टाइम मतलब क्या होता है, एक ऐसी नंबर्स की एक न, मतलब सारे नंबर्स होते हैं उसमें, और वो पूरा का पूरा नंबर मतलब कलेक्शन ऑफ नंबर्स मिलके एक डेट टाइम कॉम्बिनेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। उसके अंदर Y Y dash D D dash M M ऐसे फॉर्मेट में डेट टाइम हम स्टोर नहीं करते। एनीवेज, तो ईपॉक टाइम क्या होता है आपको देखने को मिलेगा अभी। लेकिन सवाल यह है कि डेट टाइम को ईपॉक में कन्वर्ट किस तरीके से किया जाए। उससे पहले हमें इसकी चिंता करनी है कि 15 मिनट बाद वाला टाइम कैसे कैलकुलेट करें। सो उसका सिंटैक्स कुछ ऐसा है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ E X P underscore time expiration time is equal to date time, जो मॉड्यूल अभी अभी हमने इंपोर्ट किया, डॉट नाउ। नाउ से हमें क्या मिल जाएगा, current time plus current time plus there is a function time delta, और टाइम डेल्टा फंक्शन को मैं आ, मतलब एक पैरामीटर पास करूंगा, मिनट्स इज इक्वल टू मैं लिखता हूं सपोज 15, मतलब करंट टाइम प्लस 15 मिनट्स, इस कॉम्बिनेशन से जो बन जाएगा वो होगा हमारा ई एक्स पी टाइम। अभी सिर्फ एक चीज बाकी है, इस ई एक्स पी टाइम को कन्वर्ट करना ईपॉक टाइम फॉर्मेट के अंदर। सो यहाँ पे मैं एक नया वेरिएबल बनाता हूँ, E X P underscore E P O C H underscore time. E X P epoch time is equal to E X P time dot, if I am not wrong then the function is time stamp. तो ये जो टाइम, टाइम स्टैम्प जो फंक्शन है, अभी एक काम करते हैं, इस E X P epoch time को मैं स्ट्रिंगिफाई करके रिटर्न रिस्पॉन्स में भेजता हूँ ताकि आपको पता चले कि ईपॉक टाइम किस तरीके से दिखता है। So let's go to Postman, और अभी हमें जो रिस्पॉन्स में टाइम मिलेगा वो होगा ईपॉक टाइम। आपको एक छोटा सा मैं, अ, मतलब मज़ा दिखाता हूँ। अगर मैं इसे कॉपी करूँ, ठीक है, कॉपी करूँ और let's go to the browser, यहाँ पे मैं डालता हूँ ईपॉक टाइम converter, तो आपको पता चलेगा कि इसे कन्वर्ट करने के बाद हमें ऑटोमेटिकली टाइम मिलता है। अभी यहाँ पे मैंने जो अभी अभी कॉपी किया उसे मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं time stamp to human date अगर मैं क्लिक करूँ तो मुझे क्या मिला, मई ट्वेंटी सेकेंड, और जो भी उसका कन्वर्टेड जो टाइम है वो मुझे यहाँ पे मिल गया। So this is how we can calculate the epoch time. इसमें दिक्कत सिर्फ इतनी है कि इसमें डेसिमल पॉइंट है। So let's do one thing, let's convert this into integer format. So मैं यहाँ पे लिखूंगा, किधर गया, डेफिनेटली इंटीजर। सिर्फ इंट फंक्शन से अगर मैंने इसे बाउंड कर दिया तो मुझे वो इंटीजर फॉर्मेट में मिल जाएगा। एनीवेज, सो अभी मुझे यहाँ पे मिल गया ई एक्स पी epoch time. एक बार सिर्फ पोस्टमैन में देखते हैं, डेसिमल पॉइंट चला गया है। सो एक्सपायरेशन टाइम मिल गया, जिस डेटा को मुझे एनक्रिप्ट करना है वो मुझे डेटा मिल गया। अभी दो चीज़ें बाकी है सिर्फ, एक चीज़ सीक्रेट या फिर एनक्रिप्शन की, वो हमारे ऊपर है क्या एनक्रिप्शन की रखने की, तो उसे कुछ कैलकुलेट वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। और लास्ट चीज़ या फिर फाइनल चीज़ मतलब encryption algorithm. If you visit J W T dot I O तो वहाँ पे एल्गोरिदम्स में इतनी बड़ी लिस्ट है। इन सारे एल्गोरिदम्स में से एक एल्गोरिदम आप कोई भी चूज कर सकते हो, एनक्रिप्शन एल्गोरिदम। सो यहाँ पे अभी डायरेक्टली हम क्या कर सकते हैं, we can just import the J W T module. So let me write import J W T. अभी इस JWT का इस्तेमाल करके मैं डायरेक्टली एनक्रिप्ट फंक्शन कॉल कर सकता हूँ। सो J W T dot encrypt. अभी एनक्रिप्ट फंक्शन को जो पहला पैरामीटर हमें देना है वो होगा पेलोड, और पेलोड के अंदर डेटा के अंदर मतलब पेलोड के अंदर एक्चुअली डेटा जिसे हमें एनक्रिप्ट करना है और एक्सपायरी टाइम दोनों मेंशन होना जरूरी है। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बनाता हूँ जिसे मैं नाम दूंगा पेलोड। मैं एक्चुअली डेटा वेरिएबल ही बनाने वाला था, लेकिन डेटा वेरिएबल हमारा यहाँ पे पहले से मौजूद है। So let's name this variable as a payload is equal to payload will be a JSON document, या फिर अगर python की भाषा में कहा जाए तो वो होगी एक डिक्शनरी। सो उस डिक्शनरी के अंदर जो पहली की होगी उस की का नाम भी होगा पेलोड, ठीक है, क्योंकि ये वेरिएबल है, इसका इसके साथ कुछ रिलेशन नहीं है तो इसका हम री-, रीयूज कर सकते हैं। पेलोड कोलन क्या है हमारा payload, user data is our payload जिसे हमें एक्चुअली एनक्रिप्ट करना है। और एक्सपायरेशन टाइम के लिए JWT ने खुद ने एक की हमें देने को बोला है, उस की का नाम है ई एक्स पी। इसको हमें E X P as it is he mention करना पड़ेगा। और ई एक्स पी कोलन मुझे क्या देना पड़ेगा, E X P epoch time integer में कन्वर्ट करके। So J W T dot encrypt function के अंदर जो मैं पहला पैरामीटर दूंगा वो होगा ये पेलोड वेरिएबल कॉमा, दूसरी होगी एक string S A G A R, मैंने मेरा नाम ही डाल दिया। It is a encryption key और की सीक्रेट उसे भी कहा जा। एक बार एक्चुअल नाम मैं आपको बता देता हूँ, सीक्रेट, ठीक है, it's just a secret. So यहाँ पे उसे हम कहेंगे एनक्रिप्शन की, और तीसरा रहेगा हमारा encryption algorithm. So A L G O R I T H M algorithm is equal to H S two fifty six ऐसा मैं एल्गोरिदम का नाम यहाँ पे सेट करता हूँ। अभी JWT एनक्रिप्ट ये सारी इंफॉर्मेशन देने के बाद जो भी टोकन हमें मिलेगा वो एक टोकन वेरिएबल के अंदर मैं स्टोर करूंगा। और what I return, I return make underscore response, make response curly bracket key will be token, token key के साथ मैं क्या एसोसिएट करूंगा, ये टोकन वेरिएबल। अगर आपका कंफ्यूजन होता है तो आप दूसरा नाम दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं JWT ऐसे नाम देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। और definitely the HTTP status code will be two hundred, sorry two thousand हो गया और यहाँ पे एम आ गया गलती से, two hundred. Let's test this whether it is working और नॉट। कुछ एरर आता है तो हमें पता चलेगा। थोड़ा सा मैं कंसोल भी बड़ा करके रखता हूँ। So where is my Postman, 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 ठीक है। Let's click on send button. There is some error, no problem, will resolve this. Local variable JWT reference before, eh, local variable JWT referenced before assignment. अब ये कहाँ पे आया है एरर, यहाँ पे आया। ओ राइट राइट राइट, JWT हम इस ये ऑब्जेक्ट पहले से ही है ना, तो उसी नाम का वेरिएबल हम नहीं बना सकते क्योंकि इस नाम का ऑब्जेक्ट हमने पहले से ऊपर इंपोर्ट करके रखा है। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ JW टोकन, ठीक है, JW टोकन, ओके। अब ये, ये जो पर्टिकुलर है वो सॉल्व हो चुका है, इसका मतलब ये नहीं कि और एरर्स नहीं आएंगे। Let's see, let's hope for the best. There is one more error, module JWT has no attribute encrypt. Sorry, यहाँ पे एनक्रिप्ट नहीं है, एनकोड है, if I am not wrong. Okay, ऐसी छोटी छोटी मिस्टेक्स होती रहती है, कोई प्रॉब्लम नहीं। फाइनली हमें जो टोकन है वो मिल चुका है। एक मज़ा दिखाता हूँ आपको। ये टोकन अगर मैंने यहाँ से कॉपी किया, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि टोकन को डिक्रिप्ट कोई भी कर सकता है। देखो अगर मैं J W T dot I O के ऊपर जाऊँ और यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँ तो मुझे सारा का सारा पेलोड और उसके अंदर का एक्सपायरेशन टाइम दिखाई देगा। JWT डिक्रिप्ट कोई भी कर सकता है, ये उसकी सिक्योरिटी का पार्ट ही नहीं है। जिसको सीक्रेट पता नहीं है ना, वो नया JWT जनरेट नहीं कर सकता। ये है असली सिक्योरिटी। इसलिए हम जो ये जो सीक्रेट है ना, उसे हम कहाँ पे स्टोर करते हैं, सर्वर साइड में स्टोर करते हैं। ये सीक्रेट कभी ब्राउजर साइड में नहीं आना चाहिए, वरना किसी को भी हमारा जो एनक्रिप्शन की है उसके बारे में पता चलेगा and everyone can generate their own JWT। तो कई सारे जो अटैकर्स है वो फेक JWT जनरेट करके आपके डेटाबेस तक पहुंच सकते हैं। So it's a bad idea. So that's why this secret is important और एनक्रिप्शन की इज इंपॉर्टेंट. अभी इस JWT को हम यहाँ से कॉपी करेंगे और जो नई रिक्वेस्ट बनाएंगे ना, यहाँ पे नई रिक्वेस्ट नहीं, हालांकि हमारे पास, सॉरी कैंसिल, ये जो पहले से जो मौजूद है request user slash get all, इस रिक्वेस्ट के साथ एग्जैक्टली पोस्टमैन में हमें इस JWT को कहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा और जिससे कि वो जो टोकन है वो इस रिक्वेस्ट तक पहुंचेगा और फिर बैकएंड में जाके वो वैलिडेट होगा, और अगर वो वैलिड JWT रहेगा तभी हमें रिस्पॉन्स आएगा। ये जो दूसरा पार्ट है ना JWT वैलिडेशन का, JWT ऑथेंटिकेशन का, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।